Hello friends, welcome to alpha chess. और दोस्तों आज हम आपके लिए एक नया सीरीज़ लेके आए हैं, build up your chess. तो आइए देखता हूँ पहले आवाज़ वगैरह कैसी ठीक आ रही है, तो शुरू करते हैं फिर। Hello friends, welcome to alpha chess. Okay तो फ्रेंड्स मुझे लग रहा है कि आवाज़ ठीक आ रही है, और अगर आप सब लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं तो ज़रूर उसमें चैट में बताएं सारे जो है जो, जो भी जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं। और दोस्तों आज हम शुरू करेंगे build up your chess part one. तो इसमें जो कुछ अच्छे अच्छे एग्जाम्पल हैं वो देखेंगे, और बाद में आप लोग जो एक्सरसाइज भी सॉल्व कर सकते हो, और कोई प्रॉब्लम आती है तो आप नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता देंगे। दोस्तों build up your chess एक बहुत ही अच्छी बुक है जो कि artur yusupov जो कि जर्मनी के एक प्लेयर थे, उन्होंने बहुत बेहतरीन, पहले उनकी कोचिंग चलती थी तो उसी को उन्होंने एक बुक की फॉर्म में कर दिया है। तो एक बहुत ही अच्छी बुक है opening, middle game, end game सारी चीज़ों के लिए। तो इन्हीं की जो तीन बुक वैसे आती हैं, build up your chess, boost up your chess और एक chess evolution. तो ये थ्री तीन पार्ट हैं और ये भी तीन तीन पार्ट में आते हैं। तो ये बहुत अच्छी बुक्स हैं, अगर आप भी इनको लेना चाहते हैं तो ज़रूर इनको अपने चेस इंप्रूवमेंट के लिए यूज़ करें। तो अभी जो है आज हम build up your chess one part one का मेटिंग मोटिव्स फर्स्ट चैप्टर लेके आए हैं। और दोस्तों जो different type of mating pattern होते हैं वो इसमें डिस्कस किए गए हैं। तो किस तरह से आप ओपन फाइल हो या फिर बोर्डन्स मेट है, एनास्टेसिया मेट है, अरेबियन मेट है, इस टाइप की मेट काफ़ी होती हैं। तो दोस्तों जो भी लोग जुड़ रहे हैं तो हमारे साथ हाँ चैट में ज़रूर हाय हेलो करें ताकि हमें पता चल सके कितने लोग जुड़ चुके हैं, ताकि जो है मैं आ, फिर क्लास शुरू करी जाए। ओके निखिल आप कर चुके हैं, आप रिवीजन कर लीजिए और बाकी लोगों को भी बोलिए ग्रुप में, अगर बाकी लोग अगर आ, जो भी आना है तो जल्दी से फिर शुरू करते हैं क्लास को। तो बाकी लोग भी हमारे साथ जुड़े हैं। तो दोस्तों पहले शुरू करते हैं, ये मेटिंग मोटिव्स हैं और इसमें आइए देखते हैं कि ये जो फर्स्ट टॉपिक है वो है build up mate alongs open lines. तो ओपन फाइल में किस तरह आप जो है कर सकते हैं। हेलो डीएलएस ब्लॉक्स, तो आप ओपन फाइल में ओपन फाइल का यूज़ करके किस तरह चेकमेट कर सकते हैं अपोनेंट की। तो आइए देखते हैं अभी जो फर्स्ट हमारा एग्जांपल रहेगा उसको डिस्कस करते हैं। तो अगर आ, निखिल आप जो है देख सकते हो, बाकी लोग अगर आ, जल्दी आ जाएं तो हम जो है पूरा फिर फिर से चैप्टर शुरू करते हैं।
अभी मैं देखता हूँ कि एक दो प्लेयर और आ जाएं। दोस्तों जब तक मैं कुछ ट्रिप ट्रिक्स ट्रिक्स बताता हूँ आपको कि हमेशा जो भी रुक होता है, जैसे सारी पीसेस होते हैं तो rook belongs to open file. अगर आपके पास रुक है तो आप उसको ओपन फाइल में रखिए, तो सबसे आ, सबसे ज़्यादा अच्छा काम कर पाएगा वो, अपनी मैक्सिमम जो यूज़ है आप उसका कर सकते हैं ओपन फाइल में। तो rooks belong to open file. And okay DLS, आज जो इंडिया जीतेगी। हम्म और बाकी अगर आप नाइट की बात करें तो नाइट जो है आउटपोस्ट पे काम करता है। अच्छा आउटपोस्ट का आउटपोस्ट का मतलब होता है कि जिस फाइल में अगर नाइट जहाँ जहाँ पे नाइट बैठा हुआ है उस फाइल उसको आप उस स्क्वायर को आप पॉन से थ्रेटन ना कर सकें, तो ये आउटपोस्ट होती है। तो नाइट बिलोंग्स नाइट जो आउटपोस्ट पर अच्छा काम करता है, रुक ओपन फाइल में अच्छा काम करता है। और अगर आप बात करें बिशप की, तो बिशप जो ओपन डायगोनल में अच्छा करता है। जितने बिशप जिस कलर का है उस कलर के पॉन पॉन जो है उस कलर पर ना हो तो एकदम बेहतर काम करता है। इसलिए जो है और बिशप जो है ओपन डायगोनल में अच्छा काम करता है। तो जब भी अगर आप गेम खेल रहे हैं और आपके पास टाइम है, ओके राजेश जी हेलो, तो आज जो हम build up your chess शुरू कर रहे हैं और इसमें जो फर्स्ट टॉपिक है मेटिंग मोटिव्स। तो इसमें जो डिफरेंट टाइप ऑफ चेकमेट हैं राजेश जी, तो आइए हम शुरू करते हैं, बाकी लोग आते रहेंगे। तो अभी मैं वही बता रहा था, rook belongs to open file. जब भी अगर आपके पास रुक है तो उसको तुरंत ओपन फाइल में रखिए ताकि जो है आप उसका मैक्सिमम यूज़ कर सकें। ओके फ्रेंड्स, तो अभी शुरू करते हैं आज का जो फर्स्ट मेटिंग मोटिव्स जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें जो फर्स्ट टॉपिक है वो है मेट अलोंग ओपन फाइल। तो दोस्तों आपको आ, शायद आ, जो पोजीशन है वो दिख रही होगी। इसमें आप देख सकते हो कि वाइट दोनों के पास, वाइट और ब्लैक के पास आ, दो रुक्स हैं और बाकी आ, चार चार पॉन दोनों के पास हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो वाइट के रुक्स हैं वो तो एक ही फाइल एक ही फाइल में डबल डबल रुक हैं, बैटरी बना रखा है उन्होंने। और दूसरी बात कि वो जो है एकदम ओपन फाइल को कवर किए हुए हैं, जबकि जो ब्लैक के जो टू रुक हैं है तो एक रैंक में along the rank fifth rank, लेकिन वो क्लोज पोजीशन में है, फाइल अलोंग the open file में नहीं है। तो इसलिए जो उस देखते हैं कि यहाँ पे वाइट के पास मौका है कि वो जल्दी से जल्दी, और आप देख सकते हो कि ब्लैक का जो किंग है उसके आसपास कोई पॉन वगैरह नहीं है, तो वो काफ़ी आसानी से घिर सकता है। तो यही चीज़ आज हम देखते हैं कि किस तरह से ओपन फाइल के अलोंग आप जो है चेकमेट कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो गेम हुआ है ये एमएओ लास्कर जो कि सेकंड वर्ल्ड चेस चैंपियन थे हमारे 1900 के आसपास, और ये गेम जो 1900 का साइमल्टेनियस गेम है साइमल, तो मेयर और लास्कर के बीच, तो लास्कर यहाँ पर वाइट हैं। तो देखते हैं सेकंड वर्ल्ड चैंपियन ने किस तरह से एक बेहतर खेल दिखाते हुए ओपन फाइल का यूज़ करके इस तरह रुक से चेकमेट करी है।
तो आइए दोस्तों, अगर आप जो है जो भी लोग देख रहे हैं तो बताएं किस तरह से कौन सा बेस्ट मूव यहाँ पर रहेगा। अगर वाइट टू मूव है यहाँ पे तो कौन सा बेस्ट मूव रहेगा। ओके, निखिल जवाब दे रहे हैं और राजेश जी, जो भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो भी बताएं ताकि जो है सारे लोगों के साथ इंटरेक्शन हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चीज़ का बेनिफिट आ, आ पाए। राजेश जी अगर आप हमें सुन रहे हैं तो आप भी जो है चैट में बताएं हमें कि क्या आ, कौन सा बेस्ट मूव यहाँ पे आ रहा है। हाँ डीएलएस जी आज जो इंडिया ही जीतेगी आज के मैच में। ओके, तो रुक डी एट चेक, निखिल और राजेश जी ने एकदम सही बताया। जब आप रुक डी एट चेक देंगे तो किंग जो है एक एटलीस्ट एट्थ रैंक के अलोंग वो नहीं जा सकेगा। तो यहाँ पे जो है रुक डी एट यहाँ पे बेस्ट मूव है। अभी चेक देते हैं रुक डी एट चेक। इसके बाद दोस्तों किंग कहीं भी जा सकता है, लेकिन अभी जो ब्लैक के सबसे जो बेस्ट मूव आ रहा है किंग जो है यहाँ पे किंग जी सेवन पे आएगा, जो बेहतर मूव है। तो अभी यहाँ पे अब आप दूसरे रुक का यूज़ कर सकते हो। और आ, आ, राजेश जी बहुत बढ़िया, जो रुक डी एट के बाद रुक डी सेवन आएगा। तो हमने जो किंग को एकदम आ, क्या आप file by rank by rank इसको घेर के रखना है। तो अगर यहाँ पे जो है किंग, अगर नेक्स्ट मूव में किंग अगर एफ सिक्स आता है और अगर एच सिक्स चला गया तो वैसे ही किंग जो है घिर जाएगा। तो इसलिए किंग एफ सिक्स सेंट्रल की तरफ आने की, सेंटर की तरफ आने की कोशिश कर रहा है किंग। दोस्तों यहाँ पे अब बताइए बेस्ट मूव क्या है। ओके, रुक डी सेवन के बाद बताएं। वेरी गुड राजेश जी, तो रुक एफ एट चेक यहाँ पे जो बेस्ट मूव है ताकि जो है किंग को और धकेला जा सके। ओके, तो यहाँ पे अगर ओके किंग जो है फिर ई फाइव पे ही आएगा, उसके अलावा और कोई मूव नहीं है। तो नेक्स्ट मूव बताएं। फिर से जो है रुक डी एट हम चल सकते हैं यहाँ पे, और रुक ई एट, रुक ई एट आएगा दोस्तों यहाँ पे। रुक एफ एट के बाद रुक ई एट। दोस्तों यहाँ पे वैसे किंग एफ फोर आया है, मतलब आना चाहिए बेस्ट मूव, लेकिन अगर सपोज अगर हम किंग को एफ एफ किंग फिर से एफ सिक्स पे जाता है तो क्या बेस्ट मूव रहेगा बताएं यहाँ पे।
अगर अभी आप लोग मुझे सुन पा रहे हो तो बताएं कि अगर फिर से किंग जो है वापस चला जाता है किंग एफ सिक्स पे, तो यहाँ पे कौन सा बेस्ट मूव आ रहा है? Okay good, rook E six, E six, rook E six check पे चेकमेट हो रही है डायरेक्ट, तो इसलिए जो है किंग एफ सिक्स के बाद आ, किंग सॉरी ई फोर के बाद किंग एफ फोर पे आया है, रुक ई सिक्स से चेकमेट हो रही थी, वेरी गुड। अब बताएं नेक्स्ट मूव क्या होगा? Very good, very good Rajesh, next move बताएं इस पोजीशन में जहाँ पे किंग एफ फोर पे है। दोस्तों जैसे आप देख सकते हो कि जो ई फाइल है वो एक रुक ने कवर कर रखी है, तो आपको जो दूसरे रुक से चेक देनी है, तो यहाँ पे आएगा rook D four check, very good. Rook D four के बाद फिर जो है किंग के लिए कोई ज़्यादा ऑप्शन बचे नहीं, तो आप देख सकते हो कि किंग जो है सिंपली यहाँ पर जी थ्री पे ही आएगा। और दोस्तों इसके बाद जो फाइनल मूव है वो आप बता सकते हैं कि क्या आने वाला है। तो आप जो है फाइनल मूव बता सकते हैं, निखिल बताएं फाइनल मूव क्या आ रहा है। ओके हाँ वेरी गुड राजेश जी। तो रुक ई थ्री पे यहाँ पे चेकमेट हो रही है, उसके बाद किंग को जाने के लिए कोई कोई भी जगह नहीं बच रही है, पूरी तरह किंग इधर किंग से और पॉन से जो है घिरे हुए हैं सारे एक्स स्क्वायर। तो आप जैसा कि आपने इस गेम में देखा, इस पोजीशन में देखा दोस्तों कि ओपन फाइल का यूज़ करके, जबकि अपोनेंट के पास आ, दो रुक है, बराबर मटेरियल है, लेकिन फिर भी अगर आप आपके पास ओपन फाइल का आ, कभी भी मौका मिल रहा है तो रुक ई थ्री पे जाके यहाँ पे चेकमेट होगी, तो ओपन फाइल से उसका यूज़ करके और अपोनेंट के किंग को आप जो है कैच कर सकते हैं, उसको पकड़ सकते हैं और उसकी चेकमेट कर सकते हैं। दोस्तों ये वाली पोजीशन जो है आप मुझे लग रहा है कि अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो आइए अब नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, दूसरा एग्जांपल जिसमें कि देखते हैं कि किस तरह जो है आ, दूसरा गेम देखते हैं।
ओके दोस्तों, अब जो है ये सेकंड एग्जांपल है और आप लोग अब बताएंगे कि यहाँ पे ओपन फाइल का यूज़ करके जो पिछला एग्जांपल था, जो लास्ट एग्जांपल था उसका आप बताएंगे कि यहाँ पे जो है बेस्ट मूव यहाँ पे क्या है और आपको ओपन फाइल का यूज़ करना है। तो आप जैसे कि देख सकती हो कि ब्लैक के पास ऑलमोस्ट ज़्यादा मटेरियल है, लेकिन उसका किंग जो है काफ़ी ओपन हो गया है, तो इसलिए ओपन फाइल का यूज़ करके यहाँ पे चेकमेट करनी है आपको अपोनेंट के किंग की, ब्लैक किंग की। और दोस्तों यहाँ पे वाइट टू मूव है, तो आप जो है बेस्ट मूव यहाँ पे बताइए। नो, यहाँ पे वाइट टू मूव है, तो आपको ब्लैक वाइट की तरफ से यहाँ पे खेलना है। बताएं निखिल, बताएं, नहीं तो फिर मैं बेस्ट मूव बताने वाला हूँ अभी इस पोजीशन में क्या आने वाला है। दोस्तों यहाँ पे आपको ओपन फाइल का यूज़ करना है, वाइट से, वाइट से निखिल। नो निखिल, यहाँ पे यहाँ पे जो बेस्ट मूव है वो है रुक ई फाइव। अब आप यहाँ से देख सकते हो कि आपको जो ओपन फाइल है इधर की वो अच्छा रुक क्रॉस ई सिक्स भी एक मूव हो सकता है, लेकिन जो बेस्ट मूव है यहाँ पर रुक ई फाइव है। तो रुक ई फाइव के बाद आप जो है पूरे उसको आ, किंग को चेकमेट कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे जो रुक ई फाइव बेस्ट मूव है, तो अभी जो हम यहाँ पे चलेंगे तो ये रुक ई फाइव आएगा। तो अब आप देख सकते हो कि कोई भी मूव यहाँ पे ब्लैक का, ब्लैक कोई भी मूव चले लेकिन चेकमेट नहीं बच रही है। दोस्तों अगर सपोज करते हैं फर्स्ट पोजीशन में, इस पोजीशन में कि रुक जो है रुक ब्लैक जो है अपन अपने चेकमेट बचाने की कोशिश करता है और रुक डी सेवन खेलता है ताकि जो है सेवन्थ रैंक के अलोंग कोई डिफेंस क्रिएट कर सके। तो रुक डी सेवन के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो बेस्ट मूव आएगा वो बताएं लोग कि यहाँ क्या बेस्ट मूव रहेगा।
ओके वो ठीक है, लेकिन निखिल यहाँ पे हैश नहीं लगा सकते आप, चेकमेट नहीं हो रही है रुक जी फाइव पे, तो रुक जी फाइव प्लस लिख सकते हो ताकि जो चेक, ये नोटेशन आपका थोड़ा सा गलत है। तो यहाँ जो बेस्ट मूव है राजेश जी आप भी बताएं, तो फिर मैं आगे बताता हूँ। Rook G six, very good, rook G six check. तो जब भी आप राजेश जी लिखें तो चेक के लिए प्लस का सिंबल लगता है, तो rook rook G six very good, हाँ तो रुक जी सिक्स यहाँ पे आपको चेक देनी है। तो उसके बाद आप देख सकते हो कि किंग के पास सिर्फ एक ही बचा है मूव, किंग एस सेवन पे, और अदरवाइज अगर रुक लेके आएंगे तो सिंपली जो है जी सेवन पे चेकमेट हो रही है, इसलिए जो है नेक्स्ट मूव में किंग एस सेवन जाएगा। तो यहाँ पे वेरी गुड निखिल। तो यहाँ पर राजेश जी आप बताएं कि यहाँ पे बेस्ट मूव कौन सा रहेगा अब किंग एस सेवन पे आने के बाद। तो दोस्तों आप सॉल्व करें, मैं अभी एक मिनट, एक कॉल आ रही थी इंपॉर्टेंट, तो उससे बात करता हूँ मैं। हेलो, हम्म
रहे थे ना मैकेनिकल साइड से तो पूरा तो संडे है, लेकिन अगर आदमी हो करा या जो अब धीरे धीरे वो अपना करते रहे अपना तक कर देंगे।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, चलो मैं बता दूँगा, हाँ ठीक। ओके दोस्तों, तो अभी इंतज़ार था, हाँ queen G six, very good Rajesh ji, queen G six. इसके बाद आप देख रहे हो एक ही मूव बच रहा है, और ये फाइनल मूव जो कि जो हमने पिछले वाले एग्जाम्पल में समझा था, rook along the open file, mate along open files. इस पोजीशन में सिंपली रुक क्वीन जी सिक्स के बाद वेरी गुड, क्वीन जी सिक्स के बाद आप आप देख सकते हो सिंपली एक मूव में चेकमेट हो रही है, rook H five checkmate, very good Rajesh. अच्छा अभी इस पोजीशन में अगर सपोज यहाँ पे रुक ई फाइव के बाद अगर ब्लैक जो है सपोज क्वीन सी सेवन चलता है तो क्या बेस्ट मूव रहेगा बताएं। वैसे ये भी सिमिलर है लेकिन तब भी आप बता सकते हैं यहाँ पे, तो ये भी लगभग उसी की तरह रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, चलिए मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ क्योंकि ये पिछले वाले की तरह ही है लगभग। तो फिर से वही चीज़ें और फिर चेकमेट, अगर क्वीन यहाँ से बचाता है तो ठीक है। और दोस्तों अगर इस पोजीशन में रुक एफ एट भी चलता है, हम सारे वेरिएशन कवर कर रहे हैं, जैसे कि रुक ई फाइव के बाद अगर रुक एफ सिक्स चलता है, एफ एट सॉरी, तो भी आप सिंपली जो है यहाँ पे queen G six best move है, और उसके बाद अगर आप किंग को यहाँ ले जाते हैं तो सिंपली चेकमेट कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह जो है दोनों मूव से हो सकता है। तो आप जो है यहाँ पे चेकमेट कर सकते हैं ओपोनेंट की बहुत आसानी से। तो ये आपने देखा कि ओपन फाइल में, हाँ साकेत जी हेलो, आप जो आज लेट हो गए। तो एक एग्जांपल हो गया ओपन फाइल के, दो एग्जांपल हो गए हैं। तो ये वाला आपको बता देते हैं अभी जो भी नए लोग जुड़े हैं। तो यहाँ पे जो है आपको चेकमेट करनी है ब्लैक की। तो अभी मैं थोड़ा तेज़ी से एक्सप्लेन कर देता हूँ साकेत जी के लिए। तो यहाँ पे जो बेस्ट मूव आ रहा है वो आ रहा है कि रुक जी फाइव, रुक सॉरी रुक ई फाइव। उसके बाद जो आप ओपन फाइल का यूज़ करके यहाँ पे चेकमेट करनी है, तो इस तरह से यहाँ पे चेकमेट हुई है। रुक डी सेवन के बाद आप इस तरह फिर क्वीन जी सिक्स, तो रुक एच फाइव पे जाके चेकमेट हो गई। और अगर किंग रुक लेके भी आते हैं तो क्वीन क्रॉस एस सेवन पे चेकमेट हो गई है। दोस्तों ये वाला एग्जांपल हो चुका है। तो अब जो है अब नेक्स्ट आते हैं हम एनेस्टेसिया मेट। ये भी बहुत इंटरेस्टिंग मेट होती है। आइए अब तक आपको जो है आ, एक मिनट में थोड़ा सा आ, दोस्तों अब एग्जांपल जो शुरू होंगे वो होंगे एनेस्टेसिया मेट के। तो आइए इसमें देखते हैं। तो एनेस्टेसिया मेट में नॉर्मली क्या होता है कि आ, जो आ, जो भी आ, जब आपको चेकमेट अपोनेंट की चेकमेट करनी है तो इसमें जो नाइट क्वीन, जैसे अभी यहाँ पे ब्लैक यहाँ इस पोजीशन में ब्लैक टू मूव है, तो नाइट क्वीन और रुक की पावर को यूज़ करके हम चेकमेट करते हैं। दोस्तों ये होती है एनेस्टेसिया मेट, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आप अभी इसको देखेंगे तो बहुत आ, तो इस तरह की मेट का मेन पर्पज़ यही होता है कि आपको अगर कभी अपने गेम में इस तरह की कॉम्बिनेशन मिलता है तो आप उसको यूज़ करके अपोनेंट की चेकमेट कर सकते हैं। जो कि अगर आपने ये मेट कभी पढ़ी नहीं है, अगर आपको ने कभी इस चीज़ को सीखा नहीं है, तो live गेम में इस चेकमेट को निकालना बहुत मुश्किल है। तो इसीलिए जो है ये इस टाइप के पैटर्न आपको सीखने पड़ेंगे। तो अभी एनेस्टेसिया मेट में जो पहले नाइट से कॉम्बिनेशन देते हैं और हम जो है यहाँ पे कोशिश करते हैं एक चेकमेट आपको समझाने की। तो दोस्तों यहाँ पे जो है नाइट ई टू जो ब्लैक टू मूव है यहाँ पे, तो अभी आ, सभी लोग चैट में बताएं कि कौन सा अभी बेस्ट मूव होगा यहाँ पे। और वैसे बता देता हूँ कि एनेस्टेसिया मेट में नाइट, क्वीन और रूक का कॉम्बिनेशन होता है, उनके कॉम्बिनेशन से हम चेकमेट करने की कोशिश करते हैं अपोनेंट किंग की। दोस्त अगर आ, आप लोग जुड़े हुए हैं तो ज़रूर चैट में बताएं कि क्या बेस्ट मूव है यहाँ पे एनेस्टेसिया मेट के लिए। हाँ ब्लैक टू मूव है Rajesh ji, black to move, yes. और साकिब जी अगर आप देख रहे हैं तो आप बताएं कि क्या बेस्ट मूव होगा यहाँ पे। वेरी गुड राजेश जी, थोड़ा सा नोटेशन पर और ध्यान रखिए, यहाँ पहली बार में नोटेशन सही लिखें तो और अच्छा रहेगा। तो दोस्तों अगर आ, कोई जैसे जो भी लोग जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर नाइट ई टू जो बेस्ट मूव है, knight E two check. Okay Rajesh ji, तो यहाँ best move knight E two check है। और आप देख सकते हो कि अब जो है किंग को चूँकि नाइट से चेक है और नाइट पे नाइट को हम कहीं से किक नहीं कर सकते, तो यहाँ पे जो है किंग को हटना ही पड़ेगा, तो किंग एच वन। तो वेरी गुड। बाकी और लोग भी बताएं कि अब इस मूव में क्या बेस्ट मूव होगा यहाँ पे एनेस्टेसिया मेट के लिए। जो भी लोग अगर देख रहे हैं तो बताएं कि इसमें अब नेक्स्ट मूव में क्या होगा। निखिल क्या आप देख रहे हो? ओके राजेश जी आपका आ, मिल गया जवाब। और अभी हम देखते हैं कि बाकी लोगों को भी क्या आंसर आने देते हैं, तो ताकि पता चले कि वो लोग समझ पा रहे हैं कि अभी नहीं समझ पा रहे। दोस्तों अब आप इसमें देख सकते हो कि नाइट ने जो है जो जी थ्री स्क्वायर है और जी वन स्क्वायर है ये कवर कर रखा है। तो अब और ऑलरेडी अपने पॉन से ये मूव यहाँ पे जो है ब्लैक की मूव है, नहीं नहीं दिख रही है निखिल, दिख रही है। तो आप देख सकते हो कि फिर हमको ओपन फाइल का यूज़ करना है इसमें। तो विक्की जी आप भी बताएं कि क्या मूव होगा यहाँ पे बेस्ट, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये जो है एनेस्टेसिया मेट का एग्जांपल है। तो चलिए राजेश जी और निखिल बता रहे हैं कि क्वीन क्रॉस एच टू होगा, तो चलिए क्वीन क्रॉस एच टू चलते हैं यहाँ पे, क्वीन सेक्रीफाइस। तो दोस्तों अगर आपको कैप्चर करना ही पड़ेगा, नहीं तो चेकमेट ऑलरेडी हो ही रही है। तो इसके बाद जो आप देख सकते हो कि जो एक स्क्वायर होता है वो हो सकता है कि अपने पॉन से या फिर किसी पीस से घिरा हो, तो यहाँ पे जो बाकी दो स्क्वायर होते हैं जी वन और जी थ्री, ये जो है नाइट से घिरे रहते हैं, तो इसलिए जो है इसमें नाइट और क्वीन और रुक का कॉम्बिनेशन होता है, तो ये एनेस्टेसिया मेट कहलाती है। तो आइए देखते हैं यहाँ पे जो अब अब नेक्स्ट मूव में आप देख सकते हो कि रुक एच फोर चेकमेट है। हाँ निखिल जी, मैंने देख लिया था आपका चैट, लेकिन बाकी लोगों को भी थोड़ा इंटरेक्शन करना है, तो इसीलिए जो है मैं बता रहा था कि ये वाली चेकमेट, इसको आप, इस पैटर्न को आपको समझ के रखना है। तो दोस्तों आइए फिर से शुरू करते हैं, इसको एक बार रिवाइज करते हैं। बाकी जो लोग अगर नए लोग जुड़े हैं यहाँ पे, तो यहाँ जो बेस्ट मूव था वो तो नाइट ई टू चेक, और देन फिर आप जो है किंग एच वन जाएंगे तो queen cross H two force, यहाँ पे क्वीन सेक्रीफाइस कराना। उसके बाद जो है आप देख सकते हो कि चेकमेट हो रही है रुक एच फोर से। तो दोस्तों इस टाइप का कॉम्बिनेशन ये एनेस्टेसिया मेट में रुक, नाइट और क्वीन का कॉम्बिनेशन होता है, और इस मेट को अगर आप अभी से ध्यान में रखेंगे तो अपने गेम में भी यूज कर सकते हैं। ओके साकेत जी, हाँ आपका मूव सही है। तो इस तरह की चेकमेट की कई आपको पैटर्न मिलेंगे। तो अभी आप इस क्लास से आपको ये समझना है कि आप अपने गेम में इस चेकमेट को किस तरह से उतार पाते हैं। तो दोस्तों ये वाला आ, लग रहा है ये वाला एग्जांपल आप लोगों के समझ में आ गया होगा। तो आइए नेक्स्ट एग्जांपल में बढ़ते हैं, और नेक्स्ट एग्जांपल भी एनेस्टेसिया मेट का ही है। दोस्तों अभी आपको दिख रही होगी पोजीशन, इस पोजीशन में ब्लैक टू मूव है और आपको आ, इसमें चेकमेट या फिर आप आ, एक बेस्ट मूव निकालना है ब्लैक के लिए, और इसमें एनेस्टेसिया मेटिंग पैटर्न आपको यूज़ करना है। जो भी लोग देख पा रहे हैं अभी बताएं कि इसमें यहाँ पे बेस्ट मूव क्या आने वाला है। ओके राजेश जी का जवाब आ गया है, knight E two check, knight E two check, very good. तो सभी लोग अब एनेस्टेसिया मेट को समझ गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं नाइट ई टू चेक। और दोस्तों यहाँ पे फोर्स है, तो अगर आप क्वीन से मारेंगे तो ऑलरेडी आपकी क्वीन फ्री में एक नाइट के लिए चली जाएगी, तो वैसे ही आप जो गेम लॉस्ट कर जाएंगे। तो इसलिए जो है यहाँ पे फिलहाल के लिए ब्लैक जो है वाइट चलेगा यहाँ पे king, very good Saket ji, king H one. तो अब बताएं यहाँ पे बेस्ट मूव क्या है।
इस पोजीशन में अब ब्लैक टू मूव है और बताएं आपकी बेस्ट मूव क्या रहेगा। ओके, राजेश जी का जवाब आ गया है, देखते हैं राजेश जी ने सही बताया नहीं बताया, बाकी लोग भी बताएं कि यहाँ पे क्या बेस्ट मूव रहेगा। और दोस्तों जो पैटर्न मैंने पिछले एग्जाम्पल में बताया था कि एनेस्टेसिया मेट, वो आप बता सकते हैं यहाँ पे। ओके, साकेत जी का भी जवाब आ गया है क्वीन क्रॉस जी जी फोर, और निखिल का आ गया है नाइट जी थ्री चेक। तो विक्की जी आप भी बताएं तो फिर मैं जो है जो बेस्ट मूव रहेगा उसको बताते हैं क्या रहेगा। ओके, मुझे लग रहा है कि विक्की जी यहाँ पे है नहीं, तो चलिए हम अब बताते हैं क्या इसमें बेस्ट मूव रहेगा। दोस्तों जो जवाब है वो यहाँ पे साकेत जी का बेस्ट मूव सबसे सही है। यहाँ पे आपको क्वीन क्रॉस जी फोर खेलना है, क्योंकि आप आ, आप जो पिछले एग्जांपल से या फिर अगर हम एनेस्टेसिया मेट की ही बात करें तो मैंने बताया था कि जो नाइट, जो भी नाइट से जो है ये जी वन और जी थ्री या, या फिर जी, जी एट और जी सिक्स स्क्वायर भी हो सकते हैं अगर ब्लैक की साइड में है। और बाकी जो जी टू पॉन, जी टू वाला स्क्वायर है वो अपने ही पॉन से घिरा रहता है। तो उसके बाद आपको सिर्फ चाहे क्वीन सेक्रीफाइस कराएं चाहे रुक सेक्रीफाइस कराएं, आपको जो एच फाइल है, जो किंग वाली फाइल है वो ओपन करनी है किसी भी तरीके से। तो यहाँ पे मौका मिल रहा था वाइट को और साथ में ओपन फाइल करने का भी, तो इसलिए जो यहाँ पे क्वीन क्रॉस जी फोर जो है बेस्ट मूव है दोस्तों। तो क्वीन क्रॉस जी फोर के बाद अगर ब्लैक जो है वाइट जो है इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है एच क्रॉस जी फोर, तो अब इस पोजीशन में बताएं बेस्ट मूव क्या है। ब्लैक टू मूव और बेस्ट मूव क्या है। निखिल अभी आएगी, देखिए रुक से ही चेक, चेक आएगी। इस पोजीशन में बताएं। वेरी गुड राजेश, रा, आ, नहीं हाँ वेरी गुड राजेश जी, अब पैटर्न को समझ गए हैं। वेरी गुड साकेत जी, आप रुक की जगह आर कैपिटल आर भी लिख सकते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा। तो अब आप देख सकते हो कि हमारा एम सिर्फ, अगर देखिए एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अगर चेकमेट हो रही है तो अपना एम सिर्फ होना चाहिए कि पीसेस की तरफ ना जाए, हमें सिर्फ चेकमेट करनी है। तो दोस्तों यहाँ पे जो बेस्ट मूव लोग आ, बता रहे हैं साकेत जी और सब लोग, तो नहीं निखिल का मूव रुक क्रॉस जी फोर सही नहीं है, तो आप सिंपली रुक सेक्रीफाइस कराना रुक एच फाइव, आपको ओपन फाइल लेनी है फिर से। तो अगर जी क्रॉस एच फाइव खेलते हैं तो आप जो है फिर सिंपली, अब देखिए पूरा एनेस्टेसिया मेट का पैटर्न आ गया है और आप देख सकते हो कि यहाँ पे सिंपली रुक, क्योंकि किंग जो है कहीं जा नहीं सकता, रुक ने जो है सारे स्क्वायर यहाँ कवर, सॉरी नाइट ने कवर कर रखे हैं, तो आप जो है सिंपली रुक जी फाइव, रुक जी फोर पे check, rook H four sorry rook H four पे आपकी चेकमेट हो जा रही है। तो ये हो गया एनेस्टेसिया मेट का pattern. Very good, very good Rajesh ji. तो आप देख सकती हो कि इस तरह से किस तरह से कॉम्बिनेशन बना है। तो ये कॉम्बिनेशन एक अगर नॉर्मल पोजीशन होती तो बहुत मुश्किल था निकालना, लेकिन अगर आपने एक बार प्रैक्टिस कर रखी है कि एनेस्टेसिया मेट आपने सुन रखा है या फिर आपको पता है, आपने एक बार सीख रखा है, तो आप गेम में निकाल सकते हैं अगर आपके गेम में इस टाइप की कोई भी पोजीशन आती है। तो एक बार फिर से रिवाइज करते हैं इसको। Knight cross E two, sorry knight E two check, queen से आप अगर मारेंगे तो ऑलरेडी वैसे ही हार जाएंगे, क्वीन आपकी चली जाएगी फ्री में। तो यहाँ क्वीन क्रॉस जी फोर था, ओके निखिल, तो क्वीन क्रॉस जी फोर के बाद एच क्रॉस जी फोर और रुक फिर सेक्रीफाइस कराया ताकि जो है इस रुक को उस रुक से चेक दी जा सके और चेकमेट हो रही है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से एनेस्टेसिया मेट का ये पैटर्न हो गया। तो अभी जो अब जो नेक्स्ट एग्जांपल आएगा वो आएगा अरेबियन मेट। तो आइए जब तक अरेबियन मेट के लिए मैं एक बार देख लेते हैं। तो दोस्तों अरेबियन मेट के लिए मुझे जो है पोजीशन लोड करनी पड़ेगी। तो अभी जब तक जो है आप एनेस्टेसिया मेट का पैटर्न समझ ही रहे हैं तो मैं नई पोजीशन का सेटअप करता हूँ जिसमें कि आप अभी देखेंगे कि किस तरह से अरेबियन मेट होती है। ब्लैक टू मूव रहेगा यहाँ पे, मैं पोजीशन सेट कर दूँ। किंग है जी एट पे, पॉन है, पॉन है, ब्लैक पॉन है, फिर एच फोर पे के ब्लैक किंग है, रुक है, नाइट है एफ थ्री पे, ब्लैक रुक है, ब्लैक रुक है, नाइट है, ठीक है, बिशप बिशप बिशप, वाइट का रुक भी है एक, और ब्लैक टू मूव है, ब्लैक टू मूव है, तो लोड करते हैं इस पोजीशन को। तो दोस्तों आपके पास अब पोजीशन आ गई होगी, तो आपको इस पोजीशन में अरेबियन मेट ढूंढनी है। और दोस्तों अरेबियन मेट में क्या होता है, ये काफ़ी पुरानी मेट है पैटर्न, मेटिंग पैटर्न। जैसे कि आप देख सकते हो कि रुक और नाइट के साथ चेकमेट होती है, जो पिछला पैटर्न था उसी के बेस पे, उसी के आसपास थोड़ा सा सिमिलर पैटर्न है। और दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे अरेबियन मेट का पैटर्न कि उसी के आसपास जो है ये रहेगी। तो अभी जैसा कि राजेश जी इस, इस पोजीशन में ब्लैक टू मूव है तो पोजीशन में बता रहे हैं मूव, तो और बाकी लोग भी बताएं कि इसमें कौन सा बेस्ट मूव हो सकता है। नाइट के लिए साकेत जी यहाँ पे एन आएगा, कैपिटल एन, तो आप कैपिटल एन यूज़ कर सकते हैं नाइट के लिए। तो निखिल बताओ क्या मूव है, तो फिर आगे बढ़ा जाए इस इसमें। अरेबियन मेट होती है नाइट और रुक की हेल्प से, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो नाइट क्रॉस जी वन दो लोगों के जवाब आए, निखिल और साकेत जी के, और राजेश जी का जवाब आया रुक क्रॉस एफ थ्री। दोस्तों यहाँ पे जो बेस्ट मूव रहेगा वो रुक क्रॉस एफ थ्री है, क्योंकि आप देख सकते हो कि हमें किंग की पोजीशन ओपन करनी है। यहाँ पे नाइट क्रॉस जी वन से भी कुछ कोई खास नहीं बन रहा है, तो यहाँ पे जो बेस्ट मूव रहेगा रुक क्रॉस एफ थ्री। तो अगर पॉन से कैप्चर करते हैं यहाँ पे वाइट, तो आप simply knight D four discover attack लगा आप लगाएंगे, क्योंकि किंग जो है पूरी तरह से घिरा हुआ है, वो कहीं जा नहीं सकता। ये वाली फाइल रुक से कवर है, ये जो स्क्वायर है जी थ्री स्क्वायर ये पॉन से कवर है, तो इसलिए जो है किंग को सिर्फ एक कॉर्नर में जाना है, किंग एच वन में ही उसको, उसके पास कोई मूव नहीं। तो नाइट डी फोर जैसे ही डिस्कवर चेक लगेगा तो किंग जो है एच वन पे आएगा। तो दोस्तों अब बताएं क्या बेस्ट मूव रहेगा इस पोजीशन में। फिर जो आपको मैं अरेबियन मेट का पैटर्न जो है थोड़ा समझाने की कोशिश करूँगा। तो राजेश जी ने यहाँ पे सही बताया था रुक क्रॉस एफ थ्री। तो अब अब बताएं आप लोग कि क्या रहेगा यहाँ पे सही, क्या बेस्ट मूव है इस पोजीशन में। आपको फिर से बता देता हूँ कि यहाँ पे जो रुक क्रॉस एफ थ्री चेक था, कौन से अगर आप कैप्चर करोगे, नहीं तो ऑलरेडी ही आपकी पोजीशन वीक है। तो निखिल बता रहे हैं नाइट क्रॉस एफ थ्री, बाकी लोग भी बताएं क्या यहाँ पे बेस्ट मूव है। नहीं नहीं, कहाँ पे थी साकेत जी नाइट जी थ्री से मैट, आप बताएं। चलिए ये चीज़ बाद में बात करते हैं, पहले आप यहाँ बताइए यहाँ पे क्या बेस्ट मूव है। ओके निखिल, आपका जवाब आ गया, बाकी लोगों को भी बताने दो ताकि जो सभी लोग इन्वॉल्व हो सकें। ओके राजेश जी का भी आ गया नाइट एफ थ्री। साकेत जी आप बताइए, तो फिर जो है मैं बता आगे चलते हैं। दोस्तों यहाँ पे हाँ सिंपल है, ये तो ओबियस मूव है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तो नाइट क्रॉस एफ थ्री ही बेस्ट मूव रहेगा यहाँ पे। और हाँ very good Saket ji, very good. तो अब आप देख सकते हैं कि पूरा जो एच टू फाइल है वो कवर कर रखी है और जी वन स्क्वायर ऑलरेडी कवर्ड है और नहीं भी है तो नाइट से उस पर अटैक हो रहा है। तो जो चेकमेट है, अगली मूव में चेकमेट आ रही है रुक एच टू चेक। और दोस्तों यही एक पैटर्न होता है अरेबियन मेट का। अरेबियन मेट में क्या होता है कि किंग जो है अपनी नाइट और रुक के कॉम्बिनेशन से एक कॉर्नर में गिर जाता है और यहाँ पे आप जो है उसकी चेकमेट कर सकते हैं रुक एच एच टू या फिर एच सेवन जैसे भी पोजीशन बनती है। तो अब इस मूव में वाइट के पास कोई अच्छा डिफेंस है ही नहीं, तो इसलिए जो है वो अगर रुक जी टू भी चलता है यहाँ पे बचाने के लिए तो तो भी सिंपली आप चेकमेट हो रही है। तो आप सिंपली रुक डी वन से चेकमेट चेक देखने के बाद आप देख सकते हो अगर रुक जी वन से भी डिफेंस करेगा, बाकी कोई मूव भी नहीं है उसके पास, तो रुक जी वन पे चेकमेट हो रही है। और उसके अलावा और कोई मूव भी नहीं है। अगर वो कुछ और भी मूव चलता है तो सिंपली सपोज पॉन ही बढ़ाता है तो फिर आप रुक एच टू से चेकमेट हो रही है। तो दोस्तों ये अरेबियन मेट का एक पैटर्न रहता है जहाँ की आप देख सकते हो कि हाँ रुक डी वन वेरी गुड, तो यहाँ पर रुक डी वन के बाद सिंपली चेकमेट हो रही है कहीं पर भी। दोस्तों ये अरेबियन मेट का पैटर्न है। तो आप इस यहाँ पर देख सकते हो कि रुक और नाइट भी कितने ट्रिकी होते हैं, रुक और नाइट की हेल्प से भी चेकमेट हो सकती है, तो इसको अरेबियन मेट बोलते हैं। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रख सकते हैं और आगे अपने गेम में यूज़ कर सकते हैं इस टाइप की चेकमेट। तो अभी आप जो है इस एग्जांपल को जब तक समझने की कोशिश करिए, फिर मैं नेक्स्ट एग्जांपल लेता हूँ यहाँ पे।
नया सेटअप करते हैं। इस पोजीशन में वाइट टू मूव है, ओके, ब्लैक टू मूव है, black to move, okay, black king on rook queen rook on. यहाँ पे है बिशप। ओके दोस्तों, तो यहाँ तो दोस्तों यहाँ पे ब्लैक टू मूव है और आपको अरेबियन मेट जो है फाइंड करनी है, type typical pattern Arabian mate का। तो दोस्तों अब आप बताइए कि यहाँ पे, हाँ निखिल जो है स्ट्रीम चलेगी तीन बजे तक, तीन साढ़े तीन बजे तक चलेगी, जब तक कि आपके एग्जाम्पल नहीं हो जाते। तो साकेत जी और राजेश जी बताएं यहाँ पे क्या बेस्ट मूव होगा। ब्लैक टू मूव है और जैसा कि आप जो है यहाँ पे अरेबियन मेट का पैटर्न आपको फाइंड आउट करना है या फिर अरेबियन मेट, तो ये एक तरह से हिंट हो जाती है आपके लिए। तो यहाँ पे बताइए कि बेस्ट मूव क्या आ रहा है। और आप जानते हो अरेबियन मेट का पैटर्न सिर्फ यही है कि नाइट जो है कवर करता है बाकी स्क्वायर को और उसके बाद रुक जो है अटैक करता है अगेन उस फाइल से। तो देख देख सकते हो यहाँ पे अपने ही पॉन से घिरा हुआ है नाइट रुक किंग, तो उसको सिर्फ इस ओपन फाइल में आप अटैक कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या रणनीति अपनाएंगे वो चीज़ बताएं।
ओके, साकेत जी का जवाब आया क्वीन एच फोर। साकेत जी आप कोशिश करिए कि क्वीन को नोटेशन में करें, क्वीन को आप कैपिटल क्यू करिए, किंग को कैपिटल के, रुक को कैपिटल आर और नाइट को कैपिटल एन और पॉन को सिंपली पॉन के साथ, जो स्क्वायर का नेम है उसके साथ। Very good Rajesh ji, queen H four. और साकेत जी का भी जवाब सही आया, निखिल का जवाब इस बार गलत हो गया था पहले। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे जो बेस्ट मूव है वो क्वीन एच फोर। अब आप एक चीज़ समझिए कि जो अभी अगर आप आ, कोशिश करेंगे समझने की अरेबियन मेट को, तो आप समझते हैं कि हमें सिर्फ ओपन फाइल चाहिए इस पोजीशन में। अगर जैसे कि आप समझो, जब तक आप पैटर्न नहीं समझेंगे जब तक आपको बेस्ट मूव ढूंढने में मुश्किल होगी। आपको डिफ्लेक्ट करना था रुक को यहाँ से, क्योंकि अगर रुक इस फाइल से हट जाता है तो आप देख सकते हो कि रुक जी वन पे चेकमेट हो रही है अपोनेंट की। इसलिए जो है हम उसको लालच दे रहे हैं, या फिर लालच भी नहीं कह सकते हो आपकी, उस पर डबल अटैक कर रहे हैं। अगर वो नहीं भी मारता है क्वीन को तो हम फिर queen G queen cross G two से चेकमेट कर देंगे। यस, तो इसीलिए जो आपको क्वीन एच फोर यहाँ पे बेस्ट मूव है, क्योंकि अगर वो क्वीन को कैप्चर करता है तो दोस्तों यहाँ पे queen H four best move है, क्वीन एच फोर चलते हैं। अगर देखिए यहाँ पे रुक जो है कैप्चर करता है तो फिर बेस्ट मूव बताएं यहाँ पे, यहाँ पे बताएं बेस्ट मूव क्या रहेगा, सभी लोग बताएं। और दोस्तों ये अरेबियन मेट का एग्जांपल है, तो अरेबियन मेट आपको दिमाग में रखनी है जब भी आप गेम खेल रहे हैं, अरेबियन मेट खेलना है तो आपको उसको ध्यान में रखना होगा कि नाइट और रुक कभी कभी कितने ट्रिकी हो सकते हैं, तो वहाँ पे आप क्वीन सेक्रीफाइस खेल सकते हैं। ओके, बाकी लोग भी बताएं। नहीं नहीं, नोटेशन चेक करें Saket ji, very good. Rajesh ji very good. नहीं रुक राजेश जी आपने आप रुक जी वन कहना चाह रहे होंगे, ओके चलिए, तो यहाँ पर रुक जी वन पे चेकमेट हो रही है, तो ये एक अरेबियन मेट का एग्जाम्पल रहा। अब अगर देखिए यहाँ पे क्वीन एच फोर के बाद ब्लैक कुछ भी चलता है, सपोज अगर वाइट कुछ भी चलता है, सेक्रीफाइस भी करा लेता है, तो भी आपकी जो है चेकमेट हो जाएगी। तो इसलिए जो है ब्लैक के पास फिर कोई ख़ास, वाइट के पास कोई ख़ास मूव नहीं है, तो इसलिए जो यहाँ पे चेकमेट ही होनी है। तो दोस्तों इस तरह से ये रहा अरेबियन मेट का एग्जाम्पल एक। तो आप गेम में इस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं कि अरेबियन मेट किस तरह से होती है। ओके, तो नेक्स्ट एग्जाम्पल फिर से लेते हैं, ये भी अरेबियन मेट का ही एग्जाम ना। ओके, अरेबियन मेट दोस्तों अब फिनिश हो गई है। अब आते हैं क्वीन बिशप बैटरी पे। तो पहले मैं यहाँ पे टाइटल चेंज कर देता हूँ।
Queen bishop battery. Okay दोस्तों, चलो मैं वैसे ही बता दूंगा, अभी जब तक पोजीशन लोड करता हूँ, थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है इसको लिखने में। तो क्वीन, हाँ टाइटल सही से नहीं आ रहा, उसको लिखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं जब तक कुछ और कर देता हूँ। यहाँ पे पोजीशन सेट करते हैं, फिर बता दूंगा मैं आपको ऐसे ही। किंग है ई एट पे, रुक, ब्लैक टू मूव रहेगा इसमें। Black to move, okay load करते हैं इसको। तो दोस्तों ये पोजीशन है, अगर आपको दिख रही होगी, और इसमें आपको ब्लैक टू मूव है और क्वीन प्लस बिशप बैटरी का कुछ आपको देखना है किस तरह से आप कर सकते हैं।
ओके, बाकी लोग बताएं कि यहाँ पे क्वीन प्लस बिशप बैटरी की एक वो रहेगी। पॉन ई फोर। ओके, तो साकेत जी आप जो पॉन पी लिखने की ज़रूरत नहीं है, पी के लिए यहाँ पे पॉन के लिए सिंपली ई फोर आप लिख सकते हैं, जिस स्क्वायर पे पॉन जा रहा है उसी को लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ब्लैक टू मूव है और आप देख ही रहे हो कि यहाँ पे ई फोर जो बेस्ट मूव आ रहा है, राजेश जी भी बताएं ई फोर जो है बेस्ट मूव है, क्योंकि उसके बाद जो है आपके नाइट पे अटैक हो रहा है और नाइट अगर हटेगा जैसे ही तो वैसे ही आप जो है क्वीन एच टू पे चेकमेट कर सकते हैं, क्योंकि पीछे बिशप भी लगा हुआ है। तो दोस्तों ये जो क्वीन प्लस बिशप होता है इसको क्वीन प्लस बिशप बैटरी बोला जाता है, क्यू प्लस बी बैटरी। दिख रहा है निखिल, आप जो है एक दो बार लिख सकते हैं, आप बार बार लिखते हैं इसलिए जो है आ, दिख रहा है निखिल आपके मैसेज। तो ई फोर बेस्ट मूव है यहाँ पे, तो इस चीज़ का आपको यूज़ करना है यहाँ पे। ई फोर के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑलरेडी पोजीशन फंसी हुई है ब्लैक की। ओके दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ के लिए मैं वो आ, यहाँ पे जो है बिशप और एक था वो जो मुझसे थोड़ा सा बिशप, वाइट बिशप भी यहाँ पे है, तो इसीलिए जो थोड़ा चूक हो गई, तो इस चक्कर में थोड़ा सा एवोल्यूशन बदल सकता है। तो आप यहाँ पे अभी के लिए एक ब्लैक का लाइट स्क्वायर बिशप यहाँ पे मान के चलें। ओके, तो इसलिए जो यहाँ पे बेस्ट मूव, अब आपको नाइट हटाना ही पड़ेगा यहाँ पे, और जैसे ही आप नाइट हटाएंगे तो नाइट इसके बाद हटाने के बाद कहीं भी आप चल सकते हैं। यहाँ पे तो फ्री में मर रहा है ना नाइट एच फोर पे, तो आप नाइट डी फोर अगर अपोनेंट चलता है तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्वीन एच टू पे सिंपली थ्रेट आ रहा है। ओके, तो देख सकते हो कि ये जो है जब भी आपके पास क्वीन प्लस बिशप बैटरी होती है तो उसको जब दोस्तों यहाँ पे मान के चलना कि वाइट बिशप है, ये मुझसे थोड़ा सा मिस्टेक हो गई एडिट करने में। तो जब भी क्वीन प्लस बिशप बैटरी आपके पास रहती है, जब भी वो ओपन होती है तो वो भयंकर तबाही लाती है अपोनेंट के लिए। तो इसलिए जो ई फोर के बाद नाइट जैसे ही हटाएंगे तो क्वीन एच टू पर चेकमेट हो रही है। और ये जो होता है क्वीन प्लस बिशप बैटरी, इस टाइप की चेकमेट आपको क्वींस गैम्बिट और डिफरेंट टाइप ऑफ ओपनिंग में देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पोजीशन को फिर से जो है एक और पोजीशन आपसे सॉल्व कराते हैं।
तो नेक्स्ट पोजीशन जो है कोशिश करते हैं कि इसको जल्दी से डालें। और अभी जो टॉपिक चल रहा है वो क्वीन प्लस सब बैटरी का चल रहा है, तो नेक्स्ट पोजीशन भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी। और दोस्तों इस तरह से आप अगर प्रैक्टिस करेंगे तो जो गेम में आप देख सकते हो जो ओपन फाइल वाला कंसेप्ट था वो अगर आप देखें तो पिछले जो कल गेम हुआ था साकेत जी और विकी के बीच में, और नहीं साकेत और निखिल के बीच में, तो वहाँ पे यूज़ कर सकते थे। तो इस तरह की अगर आप पैटर्न देखते रहेंगे तो बहुत आपको आसानी रहेगी। और चेकमेट करने में भी आप डिफरेंट जब टैक्टिक्स सॉल्व करने में आपको बहुत इससे फ़ायदा होगा। टैक्टिक्स की आपकी रेटिंग भी इंप्रूव होगी और गेम में आप टैक्टिक्स ढूंढने में बहुत आसानी से चेकमेट ढूंढ सकते हैं अच्छी तरह। इस चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान रखें और इन मेट की प्रैक्टिस करें। इस वीडियो को बाद में भी आप देख सकते हो। यहाँ भी ब्लैक टू मूव है, पहले ही कर देते हैं। ये बिशप हो गया, एक रुक बचा है यहाँ पे। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं सारे पीसेस, कोई छूटा तो नहीं है पोजीशन से। ओके, सारी चीज़ें ठीक हैं, तो फिर इसको लोड करते हैं। ब्लैक टू मूव है, ओके। दोस्तों इस पोजीशन में ब्लैक टू मूव है तो आप जो है क्या चल सकते हैं यहाँ पे बताइए। यस यस हाँ, good idea Vicky ji, good idea.
सॉरी सॉरी दोस्तों, यहाँ पे फिर एक मिस्टेक हो गई यार, एक नाइट और रह गया यहाँ पे, नाइट था यहाँ पे सबके ऊपर। ओके सॉरी सॉरी दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा फिर से एडिट करना पड़ेगा। हाँ वेट करें, वेट करें, दो मिनट और वेट करें, थोड़ा सा एक पोजीशन फिर से लिखने में गलती हो गई। फ्लिप करते हैं बोर्ड पहले, तो थोड़ी देर वेट करें। एक्चुअली क्या है ना, एक पीस अगर रह जाता तो बड़ी प्रॉब्लम होती है उसको फिर से एडजस्ट करने में, उसी चक्कर में मिस्टेक हो गई। ओके दोस्तों, ये पोजीशन है। तो यहाँ पे आपको क्वीन प्लस बिशप बैटरी का कंसेप्ट यूज़ करते हुए बेस्ट मूव ढूंढना है यहाँ पे। तो अभी बताएं यहाँ पे क्या बेस्ट मूव रहेगा। और दोस्तों कोशिश करूँगा मैं नेक्स्ट टाइम से जो सेटअप रहेगा पीसेस का, ये पोजीशन में पहले से ही लेके आएंगे तो उतना टाइम वेस्ट नहीं होगा जो कि इस बार हो रहा है।
विक्की जी अगर आप यहाँ पे हैं तो बताएं बेस्ट मूव यहाँ पे क्या रहेगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे जो बेस्ट मूव है वो जो आप बता रहे हैं नाइट जी फाइव, वो नहीं रहेगा। नाइट जी फाइव से क्या प्रॉब्लम है कि नाइट जी फाइव से अगर आप ले भी जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, क्योंकि अगर आप नाइट से नाइट मारेंगे तो फिर से नाइट यहाँ पे कैप्चर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो बेस्ट मूव है वो है knight D four, knight cross D four. अब आप देख सकते हो नाइट से कैप्चर कर नहीं सकते क्योंकि चेकमेट हो जाएगी। और अगर जो है यहाँ पे बिशप से चेक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे फिर नाइट डी टू एक बेस्ट मूव आ रहा है जो कि क्वीन को फॉर्क करेगा, फिर नाइट को भी कैप्चर करेगा साथ में, तो फिर चेकमेट का पैटर्न बन जाएगा यहाँ पे। तो इसलिए जो है पॉन से ही कैप्चर करना पड़ेगा अपन आप वाइट को। तो अगर वाइट यहाँ से पॉन से कैप्चर करता है ई डी फोर, तो यहाँ पे आप बताइए क्या बेस्ट मूव रहेगा आपके लिए। नहीं निखिल, अभी भी नाइट जी फाइव नहीं आएगा। तो अभी आप बताइए इस पोजीशन में क्या बेस्ट मूव रहेगा यहाँ पे। तो विक्की जी आप बताएं क्या है अभी, अभी इस पोजीशन में क्या बेस्ट मूव रहेगा। नो, बिशप जी फोर भी मुझे नहीं लग रहा कि बेस्ट मूव है, क्योंकि फिर जो है आप जी थ्री चल सकते हैं, तो जी थ्री के बाद फिर इतना आसान नहीं रहेगा, फिर कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं है। दोस्तों आप ठीक है चेकमेट के लिए ही पूरी तरह मत जाइए, उसका तो फ़ायदा उठाना है आपको। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आप एक पीस विन कर रहे हो। चलो ये हिंट देता हूँ, यहाँ पे आपको एक पीस विन करना है, पीस आप जीत सकते हो। तो कौन सा डिस्कवर्ड अटैक कहाँ से लग रहा है कि जिससे कि आपको एक पीस और फ्री में मिल जा रहा है।
विक्की लग रहा है शायद है नहीं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट टाइम से हम ट्राई करेंगे कि हेलो ध्रुव जी, अगर आप आ, स्ट्रीम को लाइक करें और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करें। और ये इस पोजीशन में ब्लैक टू मूव है और आपको बेस्ट मूव बताना है, तो आप बताइए कि यहाँ पे ब्लैक के लिए क्या बेस्ट मूव रहेगा। Yes Vicky, knight cross C three. दोस्तों यहाँ पे नाइट क्रॉस सी थ्री ही बेस्ट मूव है, क्योंकि आप देख रहे हो डिस्कवर्ड लग रहा है यहाँ पे, और आप कैप्चर नहीं करेंगे तो फिर से जो है कैप्चर कर लेगा नाइट, तो इसलिए जो है आपको नाइट कैप्चर करना ही पड़ेगा। और जैसे ही आप नाइट नाइट कैप्चर करेंगे उतनी देर में आप जो रुक जैसे पॉन से या फिर रुक से आप किसी भी चीज़ से कैप्चर करें, आप जो है सिंपली कैप्चर कर सकते हैं। फिर रुक क्रॉस जी फोर, और आपके पास जो है दो, एक रुक और बिशप भी एक्स्ट्रा है यहाँ पे इस पोजीशन में। यस यस हाँ, तो इस पोजीशन में आपको यही बेस्ट मूव था दोस्तों। तो इस तरह से आपको इस चीज़ का फ़ायदा उठाना है। और ये हो गई क्वीन प्लस बिशप बैटरी का फ़ायदा। दोस्तों दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक है अपना क्वीन प्लस रुक बैटरी। ये भी काफ़ी ओपन फाइल में, rook cross C two, very good very good. तो अभी जो नेक्स्ट पोजीशन लोड करते हैं और इसमें जो हम यूज़ करेंगे क्वीन प्लस रुक बैटरी का। ओके दोस्तों, यहाँ पर वाइट टू मूव है और यहाँ कोशिश करते हैं कि जल्दी से जल्दी, और नेक्स्ट क्लास में ज़रूर कोशिश करेंगे कि आपका इतना टाइम वेस्ट ना हो पोजीशन सेटअप करने में, पहले से ही सेटअप करके लाऊंगा। दोस्तों इस पोजीशन में वाइट टू मूव है और आपको rook plus bishop, rook plus queen battery का यूज़ करते हुए बेस्ट मूव ढूंढना है वाइट के लिए। मुझे लग रहा है यही पोजीशन है सिंपली। ओके ओके, दोस्तों लोड कर देते हैं। इस पोजीशन में आपको रुक और क्वीन बैटरी का यूज़ करते हुए आपको बेस्ट मूव ढूंढना है इस पोजीशन में। ओके दोस्तों, इसमें जो आप प्लीज़ हाँ हाँ queen A seven very good. इसको जो आप फ्लिप कर लीजिए बोर्ड को, थोड़ा सा फिर से मिस्टेक हो गई इसमें, इसको आप मतलब वाइट की तरफ से ही मान के चलिए। तो ये जो है यहाँ पे वेरी गुड, हाँ क्वीन ए सेवन दोस्तों। तो इसके बाद जो है चेकमेट जो है रुक नहीं रही है, तो ये क्वीन प्लस रुक का एक आ, बेहतरीन कॉम्बिनेशन होता है। Very good Vicky, very good Saket ji, Nikhil ji. और तो इसमें अब कोई भी डिफेंस नहीं है वाइट के पास, ब्लैक के पास सॉरी। तो ये ये ही बेस्ट मूव है यहाँ पे। और इसके बाद एक पोजीशन, नेक्स्ट पोजीशन और लेके आते हैं आपके लिए। और तो इसमें जो क्वीन ए टू के बाद यहाँ पे कोई भी डिफेंस नहीं काम कर रहा है, कुछ नेक्स्ट मूव में कुछ भी नहीं कर सकते आप जो है। इसके बाद सिंपली क्वीन एच टू या फिर क्वीन ए टू या क्वीन ए वन पे जाके आप चेकमेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए नेक्स्ट पजल लोड करते हैं आपके लिए। रुक किंग जो है जी एट पे है, रुक एफ एट पे है, pawn S seven, G seven, F six पे है, उसके बाद ई फाइव पे है, फिर डी सिक्स पे है, सी सी सिक्स पे है और फिर बी सेवन पे है और ए फाइव पे है। बिशप है यहाँ पे, क्वीन है यहाँ पे, के नाइट है, रुक है, किंग है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्वीन वाइट साइड से खेलना है और क्वीन और बिशप बैटरी, क्वीन और रुक रुक बैटरी का यूज़ करते हुए अपोनेंट के लिए मुसीबतें खड़ी करनी है। इस तरह से आप फंसा सकते हो अपोनेंट को। और यहाँ पे फ़ोन चेन बनी हुई है। और दोस्तों बहुत स्टैंडर्ड पजल है ये, ऐसा नहीं है, काफ़ी ग्रैंड मास्टर की खेली हुई पजल है। तो इसकी एक एक पजल का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो आप इन पजल को फिर से जो आपको रिवाइज़ करनी है ताकि इस टाइप के पैटर्न आपके अगर दिमाग में हमेशा रहेंगे तो आप कभी भी गलती करने में मतलब गलती नहीं करेंगे। जहाँ भी मौका मिलेगा आप बेस्ट से बेस्ट मूव ढूंढ सकते हैं टैक्टिक्स के थ्रू। तो I think that is complete. तो आइए शुरू करते हैं। वाइट टू मूव है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप बताइए बेस्ट मूव क्या है।
और बाकी लोग जो देख रहे हैं वो भी बताएं एक बार मूव, बेस्ट मूव क्या है। Rook cross G seven, okay, rook cross G seven भी यहाँ पे बेस्ट मूव है, मतलब एक अच्छा मूव है, गुड मूव है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो जो बेस्ट मूव है rook bishop cross G seven है बेस्ट मूव दोस्तों, क्योंकि उसके बाद डिस्कवर्ड फिर अटैक लगने वाली है, तो इसलिए जो है, लेकिन रुक क्रॉस जी सेवन भी गुड मूव है, वो कोई ख़राब मूव नहीं है, तो उसको भी आप खेल सकते हो। Rook cross G seven, rook cross G seven, bishop cross G seven, उसके बाद किंग क्रॉस जी सेवन, तो आप जो है यहाँ पे भी अपोनेंट के किंग को फंसा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों जो यहाँ पे फिलहाल बेस्ट मूव जो है वो है bishop cross G seven. Okay, तो यहाँ पर रुक क्रॉस जी सेवन फिर से आएगा, तो फिर rook cross G seven, king cross G seven, position दोस्तों वहीं पहुँच रही है, और फिर किंग एच एट पे जाएगा। तो अब इस पोजीशन में आप बताइए सभी लोग कि यहाँ पे क्या बेस्ट मूव है। दोस्तों दो एग्जांपल और बचे बचे हैं और एक बॉर्डन्स मेट, नेक्स्ट मूव में बॉर्डन्स मेट बहुत शानदार मेट का मेटिंग पैटर्न है। हाँ निखिल बात वही है, लेकिन उस केस में जो है ओके विक्की जी, तो बाकी लोग बताएं अभी कि इस इसमें क्या मूव बेस्ट मूव रहेगा यहाँ पे। साकेत जी आप बताइए क्या बेस्ट मूव रहेगा। आपने जो इसी टाइप की साकेत जी ने आ, कल के टूर्नामेंट में एक चेकमेट मिस करी थी निखिल के खिलाफ, तो इस तरह की अगर आप टैक्टिक्स सॉल्व करेंगे डेली तो एक अच्छा पैटर्न, एक विजुअलाइजेशन बहुत अच्छा क्रिएट होगा आपके अंदर। तो अगर साकेत जी देख रहे हैं तो बताएं, निखिल बताओ क्या बेस्ट मूव है यहाँ पे। ओके अच्छा सभी लोगों ने बता दिया अभी।
दोस्तों यहाँ पे क्वीन जी फोर ही बेस्ट मूव है, वेरी गुड, क्योंकि इसके बाद जो है चेकमेट कहीं रुक नहीं रही है। अगर आप रुक को एफ सेवन पे लेके आते हैं तो क्वीन जी एट पे चेकमेट हो रही है, और अगर आप वहीं पे रखा रहने देते हैं तो क्वीन के, अगर आप और तो कुछ कर ही नहीं सकते, वहीं पे कुछ भी रखते हैं, कुछ भी करते हैं तो क्वीन जी सेवन पे चेकमेट हो रही है। ओके निखिल, हाँ क्वीन जी फोर आपने बताया। दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हो, लेकिन अब आप सारी पोजीशन में देखिए कि जहाँ पे भी पोजीशन ओपन हो जाती है वहीं पे बहुत मुश्किल हो जाता है अपोनेंट को। दोस्तों नेक्स्ट जो एग्जांपल आ रहा है वो आ रहा है बोर्डन्स मेट का, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर चेस प्लेयर आप हैं, और ये जो अपोजिट साइड कैसलिंग होती है उसमें एक बहुत अच्छा रोल निभाती है बोर्डन्स मेट। तो इसको आप ज़रूर देखिए, और इसमें जो इस पैटर्न को आपको एकदम दिमाग में रखना है, रट के रखना है, ये मान के चलिए। तो ये कई बार जो है आपकी टैक्टिक्स में भी, अगर आप कहीं भी टैक्टिक्स लगा रहे हैं उसमें भी आती है, प्लस गेम में भी कई बार आपको देखने को मिल जाती है कई बार। तो बोर्डन्स मेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चेस प्लेयर के लिए, और ये अपोजिट साइड कैसलिंग होती है तो टू दो बिशप से चेकमेट होती है, बहुत शानदार चेकमेट है। तो आप जो है जुड़े रहिए हमारे साथ, और अभी दो मिनट में आपकी पोजीशन लोड हो रही है। तो इसमें जो है इस वाली टैक्टिक्स पोजीशन को आपको ज़रूर बोर्डन्स मेट को एकदम आपको रट के रखना है दिमाग में, कभी भी आपके उसमें जो है गेम में ये आ सकती है। अगर आप अपोजिट साइड कैसलिंग अपोनेंट ने या फिर आपने कर रखी है तो उस केस में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है ये, और कई बार ग्रैंड मास्टर के गेम में भी हुई है इस टाइप की टैक्टिक्स। दोस्तों इसलिए टैक्टिक्स का बहुत महत्व है, और जो ये वाली पोजीशंस हैं ये build up your chess जो बुक है उससे ली गई हैं, तो बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड बुक हैं, स्टैंडर्ड ये पजल्स हैं, तो आप इसकी एक एक पजल का बहुत ज़्यादा आप जो है हर जगह यूज़ कर सकते हैं। और इनको जो आपको मतलब एक तरह से आपको दिमाग में बैठा ही रहना चाहिए ये चीज़ें। तो ये वाली पजल जो ये चेकमेटिंग पैटर्न है ये सब build up your chess वाले जो मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, इनको तो आपके दिमाग में होना ही चाहिए हमेशा। अगर ये आपके दिमाग में रहेंगे तो आप कभी भी गेम में हमेशा अप्लाई कर सकते हैं इसको। ये कौन सी पोजीशन ले ली मैंने, अच्छा चलो ये ले ली, ठीक है, सेम टाइप की पोजीशन है ये भी, यही ले लेते हैं इसमें। ओके।
अभी एक मिनट, यहाँ पे वाइट का मूव रहेगा इस पोजीशन में, इस पोजीशन में वाइट का मूव रहेगा। और थोड़ा सा और एक चीज़ कर लें, पॉन यहाँ पे है, ठीक है, bishop knight rook, very good. Okay दोस्तों, तो ये पोजीशन है और ये बोडेंस मेट का पैटर्न है। तो आपको यहाँ पे ढूंढना है कि ब्लैक टू मूव और बेस्ट मूव क्या रहेगा यहाँ पे। वेरी गुड विकी, बाकी लोग भी बताएं। और दोस्तों इस चेकमेट को तो आपको एकदम याद करके रखना है, रट के रखना है कि किस इस टाइप की पोजीशन बोडेंस मेट जरूर यूज होती है। Queen A six, very good. Okay, तो सभी लोग बता रहे हैं क्वीन ए सिक्स, तो चलिए क्वीन ए सिक्स, ए सिक्स ही बेस्ट मूव है। और दोस्तों यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पैटर्न आता है, अगर अपोनेंट जो क्वीन सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट कर लेना, कर लेता है तो यहाँ पे सिंपली चेकमेट हो रही है। तो इस टाइप की ये वाला पैटर्न होता है जो कि आपको ध्यान में रखना है। लेकिन अगर आप यहाँ पे सोचिए कि अपोनेंट एक्सेप्ट नहीं करता है, ओके, तो यहाँ पे ब्लैक के लिए बेस्ट मूव आप लोग बताइए इस पोजीशन में ब्लैक किस तरह से चेकमेट अपनी बचा पाएगा। नहीं तो जो ब्लैक सॉरी ए सेवन को कैप्चर करने के बाद सीधा क्वीन ए एट से फिर चेकमेट कर सकता है। तो आप लोग जो है ब्लैक साइड से भी बताइए। निखिल इजी नहीं है, अब आप जो है ब्लैक के बताइए कि ब्लैक का यहाँ पे बेस्ट मूव क्या रहेगा। आप यहाँ पे ब्लैक के लिए बताइए, ब्लैक यहाँ पे किस तरह से डिफेंड कर सकता है अभी इस पोजीशन को। ओके चलिए मैं ब्लैक के लिए मूव बता रहा हूँ यहाँ पे क्वीन सी फाइव। तो अब आप बताइए कि यहाँ पे क्या बेस्ट मूव है वाइट के लिए, सभी लोग बताएं। दोस्तों ये सेकंड लास्ट पजल है, इसके बाद एक पजल और रहेगी एग्जाम्पल की, फिर नेक्स्ट क्लास में हम आपको एक्सरसाइज कराएंगे इस, इस वाले चैप्टर की। तो जो आज जो हुआ है इसी का, इसी टाइप की पैटर्न सब मिक्स होके सारी एक्सरसाइज होगी। इस बार जो है मैं सारी पोजीशन पहले से ही लोड करके लाऊंगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी। नहीं, अब क्वीन सी फाइव के बाद वाइट से बताइए विकी कि वाइट से अब क्या बेस्ट मूव है यहाँ पे, क्योंकि आपका नेक्स्ट मूव ये था ना कि क्वीन क्रॉस ए सेवन आपको खेलने के बाद फिर क्वीन एट से चेक देनी थी, तो यहाँ पे आप वाइट के लिए बेस्ट मूव बताइए।
बिल्कुल विक्की सही बात कह रहे हो, यही तो मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको कि आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा टैक्टिक्स की प्रैक्टिस करेंगे तभी हो पाता है। और जब गेम में एक बार टाइम कम का पैसा रहता है या फिर आप जो है अपोनेंट के दबाव में रहते हैं तो अच्छे मूव निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। ओके विक्की जी, अब बताइए नेक्स्ट इसमें बेस्ट मूव वाइट के लिए क्या है, अभी वाइट क्या मूव चल सकता है यहाँ पे? क्योंकि कभी कभी आप ये भी सोचिए कि आप बेशक क्वीन सेक्रीफाइस करने के लिए रख रहे हैं लेकिन अपोनेंट ने एक्सेप्ट नहीं किया तो क्या होगा। ओके, यहाँ पर साकेत जी की तरफ से सबसे पहले जवाब आया नाइट ए फोर। और दोस्तों ये बहुत अच्छा मूव प्रतीत हो रहा है, तो आइए बाकी लोगों से भी कंफर्म करते हैं कि नाइट क्या मूव बेस्ट रहेगा इस पोजीशन में। और ये सेकंड लास्ट पजल है, इसके बाद एक पजल और रहेगी बोर्डन्स मेट में, फिर नेक्स्ट क्लास में हम आपको एक्सरसाइज कराएंगे। जब तक आप लोग जो है बताइए, बाकी लोग सभी। निखिल बताओ यहाँ पे अभी क्या बेस्ट मूव है वाइट के लिए? Okay knight A four, yes, नहीं यही बेस्ट मूव है, क्योंकि आपको, आप एक चीज़ समझिए कि आपको जो है क्वीन को इस डायगोनल से बाहर करना है। अगर इस डायगोनल से एक बार क्वीन बाहर होगी ब्लैक की तो आप फिर जो है चेकमेट बचाना उसके लिए बहुत मुश्किल है। तो ठीक है, यहाँ पर नाइट ए फोर खेला जाएगा, यही बेस्ट मूव है। इसके बाद क्वीन को जो बचने के लिए क्वीन क्या चल सकता है यहाँ पे? तो दोस्तों अच्छा ये बताइए, अभी यहाँ पे आ, सभी लोग देख रहे हैं, तो क्वीन अगर एफ टू चलते हैं तो यहाँ कौन सा बेस्ट मूव है आप बताइए आप लोग। क्वीन एफ टू के बाद अब कौन सा बेस्ट मूव है वाइट के लिए? और दोस्तों इसमें भी बोर्डन्स मेट का ही प्रिंसिपल कंसेप्ट जो है यूज़ होगा। ओके निखिल जाओ आप, अगर आपको कहीं जाना है तो। फिलहाल यहाँ पे विकी जी आप बताइए कि अब अब कौन सा बेस्ट मूव है यहाँ पे, फिर इसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं।
नो नो दोस्तों, अब इस क्वीन एफ टू वाली, अब इस पोजीशन में एक बेहतरीन मूव है जो कि बोडेंस मेट का एक्चुअल जो आपका सिग्निफिकेंस है उसको दिखाता है। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी टैक्टिक्स आ रही है, अभी आप लोग दिमाग लगाइए और देखिए मैं आपको हिंट दे देता हूँ। यहाँ पे क्वीन सेक्रीफाइस हो रही है और वही बेडन बोडेंस मेट का एक आ, इसमें जो मेन जो प्रिंसिपल है वही यही है। नहीं विकी, जो यहाँ पे आपको मैं बता रहा हूँ, आपको क्वीन सेक्रीफाइस खेलनी है, उसके बाद एक मूव में चेकमेट हो रही है। ये मेट इन टू वाली पोजीशन है, तो आपको जो है बेहतरीन मूव निकालना है। इस टाइप के मूव निकालेंगे तभी आपकी टैक्टिक्स का असली जो विजन है वो क्लियर होगा। यस, क्वीन क्रॉस सी सिक्स। बाकी बाकी लोग भी बताएं क्या क्वीन क्रॉस सी सिक्स यहाँ पे बेस्ट मूव है कि या नहीं है। और एक बार मुझे सीरीज ऑफ मूव दें, क्वीन क्रॉस सी सिक्स के बाद फिर क्या होगा। यस यस विकी, नहीं बाकी लोग बताएं। विकी जी आपने बता दिया, बाकी लोग से साकेत जी आप बताइए कि क्वीन क्रॉस सी सिक्स किस तरह से क्यों सही है। आगे वाले move queen cross C six के बाद फिर मूव बताइए कि क्या चेकमेट हो रही है या कुछ हो रहा है इसमें। यस वेरी गुड, बहुत बढ़िया मूव ढूंढा विक्की जी। और देखिए बोडेंस मेट का ही एग्जाम्पल चल रहा है, तो इसलिए आपको ये चीज़ें पॉसिबिलिटी गेम में भी ध्यान रखनी है इसीलिए। तो क्वीन क्रॉस सी सिक्स के बाद जैसे ही बी क्रॉस सी सिक्स चलेगा, मान लो क्वीन उसने, क्योंकि फोर्स है फिर तो इसमें यहाँ पे कोई वो नहीं है कि आप जो है क्वीन को अगर कैप्चर नहीं करेंगे तो ऑलरेडी चेकमेट ही हो रही है। तो अब बताइए यहाँ पे साकेत जी की क्या बेस्ट मूव है यहाँ पे, और वन मूव चेकमेट है, तो bishop A six, very good. दोस्तों यहाँ पे चेकमेट हो गई, दो बिशप ने एकदम अपोजिट साइड कैसलिंग में। तो अब जब भी ये चीज़ आपको दिमाग में रखनी है कि अपोजिट साइड अगर कैसलिंग है तो आपको दो बिशप का यूज़ करते हुए क्वीन सेक्रीफाइस आप करा सकते हैं अगर इस टाइप का पैटर्न बन रहा है तो। और दोस्तों अगर यहाँ पे एक आ, फिर तो कोई मूव ज़्यादा कोई खास मूव नहीं है तो ठीक है। अब जो है नेक्स्ट पोजीशन, एक जो लास्ट पोजीशन है आज की, ये भी बोडेंस मेट पे ही है, इसको एक बार सेटअप करते हैं तो फिर जो है आज का जो लेक्चर रहेगा वो ख़त्म हो जाएगा। और यहाँ पे भी आपको बोडेंस मेट ढूंढना है। दोस्तों बोडेंस मेट का एक प्रिंसिपल आप ध्यान रखें, अपोजिट साइड कैसलिंग में ये मोस्टली देखने को मिलता है।
Okay, pawn pawn queen, और यहाँ पे जो है ब्लैक टू मूव रहेगा, एक चीज़ ध्यान रखने वाली है इस पोजीशन में, बिशप, ब्लैक बिशप, फिर knight, okay, white bishop, pawn pawn pawn, king, knight, rook, एक और rook, bishop, pawn, rook, pawn, एक पॉन और बिशप, ठीक है। ओके दोस्तों, यहाँ पे जो है ब्लैक टू मूव है और आपको बोर्डन्स मेट जो मैंने अभी बताया था अपोजिट साइड कैसलिंग में, वो ढूंढनी है। तो यहाँ पे बताइए बेस्ट मूव क्या हो सकता है। और जो अभी लास्ट टैक्टिक्स में जो कंसेप्ट यूज हुआ था, जो विकी ने बताया था कि क्वीन क्रॉस सी सिक्स टाइप का, जहाँ आपने क्वीन सेक्रीफाइस कराई है विद चेक, तो इस टाइप का कंसेप्ट ही इसमें लग सकता है। लेकिन यहाँ पे अभी पहला मूव थोड़ा ट्रिकी है। Okay okay okay, hmm, okay Vicky, अब बताइए कि यहाँ पे बेस्ट मूव क्या है। हेलो, वेलकम डॉक्टर औसम, आप जो है वीडियो को लाइक करें अगर आपने नहीं किया है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ पे आपके लिए बहुत बेहतरीन बेहतरीन tactics build up your chess की आपको देखने को मिलेंगी। और हाँ विकी, ये आप पॉन डी फाइव के लिए जैसे कि पहले लिखा है, सिंपली डी फाइव ले सकते हैं पॉन के लिए। एक्चुअली ये ओल्ड नोटेशन थी जहाँ पे हम पी लिखते थे, लेकिन अब लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली जिस स्क्वायर पे पॉन को एडवांस कर रहे हैं उसको लिख सकते हैं डी फाइव। तो ऑलमोस्ट सभी का जवाब आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पे डी फाइव बेस्ट मूव है, क्योंकि आपको जो बिशप है इसका मेन जो मोटो है इस इस मूव का, बिशप पे अटैक तो अच्छी बात है हो रहा है, हाँ, लेकिन आप जो है बिशप इस जो डार्क स्क्वायर बिशप है इसको एक्टिवेट करना है, ठीक है। तो डी फाइव बेस्ट मूव है। आ, तो दोस्तों अब बताइए यहाँ पे आ, अगर वाइट जो है बिशप क्रॉस डी फाइव खेलता है, चूंकि उस पर, उस पर अटैक हो रहा है, तो अब बताइए क्या बेस्ट मूव रहेगा यहाँ पे। और पिछली वाली पजल से मिलता जुलता है, वेरी गुड। और बाकी लोग भी बताएं। तो दोस्तों इस मुझे लग रहा है बोर्डन्स मेट आपके पूरी अच्छी तरह कंसेप्ट दिमाग में आ गया है अच्छी तरह, और आपको यही यूज़ करना है दो आ, दो बिशप का with queen sacrifice. Very good Vicky. बाकी और लोग साकेत जी बताएं, डॉक्टर औसम भी बताएं कि क्या यहाँ पे क्या बेस्ट मूव है, क्या विकी जो सही है या फिर नहीं है। वेरी गुड साकेत जी। तो इसी टाइप की टैक्टिक्स आपको गेम में भी ढूंढनी है। गेम में आपको एकदम दिमाग में रखना है कि जब भी किंग इस तरह से ओपन हो रहा है तो चेकमेट, कल जो है साकेत जी ने एक चेकमेट, बहुत बेहतरीन चेकमेट मिस की थी, तो अब मैं मतलब मुझे उम्मीद है कि आगे वो उस टाइप की चेकमेट नहीं छोड़ेंगे कभी भी। तो और भी कोई अगर आ, बताना चाह रहा है जल्दी बताए तो फिर मैं क्वीन क्रॉस सी थ्री के साथ जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर फोर्स है तो आपको जो पॉन से कैप्चर करेंगे तो फिर फिर बताएं साकेत जी बताएं आप क्या बेस्ट मूव है। अब अब बताइए अब क्या बेस्ट मूव है यहाँ पे। One move checkmate, yes bishop A three. और साकेत जी एक और नोटेशन के लिए आप ध्यान रखिए कि हमेशा बिशप को कैपिटल बी में लिखिए यहाँ पे, तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो ठीक है, यहाँ पे बिशप ए थ्री चेकमेट हो रही है और बिशप ए थ्री चेकमेट हो रही है ना यहाँ पे, तो आप जो है हैश लिख सकते हैं, चेकमेट के लिए हैश होता है। तो देखते हो आप किंग के लिए कोई स्क्वायर नहीं बचा है और ना ही कहीं से चेकमेट यहाँ पे चेक बच रही है, इसलिए बिशप ए थ्री पे चेकमेट हो गई। तो दोस्तों build up your chess के हमने आ, करीब बारह तेरह एग्जाम्पल किए हैं और उससे जो चेकमेटिंग पैटर्न है वो काफ़ी सीखने को मिले। और नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में आपकी एक्सरसाइज सॉल्व होंगी और अगली बार एक्सरसाइज के लिए मैं टाइम सेटअप बना के आएंगे पहले से ही, तो आपको जो तुरंत के तुरंत एक्सरसाइज आती जाएंगी, तो आप लोगों को और अच्छा रहेगा दोस्तों। तो अब आप जो है इस जो आज वीडियो जो जो भी चेकमेट आज डिस्कस हुई हैं उनको ज़रूर एक बार रिवाइज करके आएँ, ताकि जो एक्सरसाइज रहेंगी उसको सॉल्व करने में हमको बहुत हेल्प मिलेगी, नहीं तो कई बार फंस सकते हैं आप जो चेकमेट पैटर्न सीखने में। तो इस तरह से जो है आज का जो लेक्चर है, आज की जो स्ट्रीमिंग है वो अब लगभग पूरी हो चुकी है। तो और कोई डाउट है तो और कोई डाउट पूछिए, नहीं तो फिर जो आज स्ट्रीमिंग एंड की जाए। और आज की जो क्लास है वो आपको कैसी लगी या कोई इसमें और क्या इम्प्रूव हो सकता है वो हमें बताएं, और जो पैटर्न रहे वो कैसे रहे आपको चेकमेटिंग पैटर्न जो जो भी आज जो सीखने को मिले हैं उससे कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा, तो ज़रूर अभी कमेंट सेक्शन में बताएं। और कोई अगर इम्प्रूव के लिए लेक्चर इम्प्रूव करने के लिए कोई सजेशन है तो वो भी बता दें।
लेकिन दोस्तों एक बात मैं बता रहा हूँ कि ये वाली जो पजल है ये बहुत हाई लेवल की पजल है, तो आप जो है सारी पजल्स को ढंग से इसमें पढ़ें और इस चीज़ को ज़रूर दिमाग में रखें एक बार कि किस तरह की पजल, इस तरह की पजल को गेम में यूज़ करने की कोशिश करें। दोस्तों चैट में बताएं कि आज का लेक्चर कैसा रहा, और आगे भी हम जो इस टाइप के लेक्चर लाते रहेंगे और इस तरह से टैक्टिक्स, और नेक्स्ट टाइम से थोड़ा सा फास्ट और करना है ताकि जो टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो, लेकिन आप लोगों को पूरी तैयारी के साथ आना है। और जो जो साकेत जी जो भी ये आज का लेक्चर हुआ है इसको फिर से एक बार देख के जो आप जो है पुराने जो एक दो छूट गए थे शुरुआत वाले जो आपके चेकमेट, उनको ज़रूर देखें और एक दो बार रिवाइज़ करें। ये बहुत स्टैंडर्ड बुक है। जर्मनी के जो कोच हैं artur yusupov GM grand master, उन्होंने बहुत अच्छा ये बुक का बनाया है पैटर्न, एक पूरा सीरीज है build up your chess, boost up your chess और chess evolution. बहुत अच्छी बुक है ये, middle game, end game, open opening तीनों के लिए हैं। तो आप जो है इसलिए जो है बुक को एक बार डिस्कस करेंगे यहाँ पे साथ में तो बहुत अच्छा रहता है। तो, तो दोस्तों आज का लेक्चर फिर यहाँ पे ख़त्म करते हैं। बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ जुड़ के। और विक्की जी आपको कैसा लगा लेक्चर? ओके, तो हो सकता है कुछ हो गया हो तो मैं देखता हूँ क्या हुआ था। ओके, हो जाता है कभी कभी गेम में, लेकिन मुझे लग रहा है वो पॉन शायद बढ़ाना, ओके हो सकता है कि पॉन को मैं पोस्ट करने की बोल रहा हूँ, ठीक है, कभी कभी हो जाता है, लेकिन आप बहुत बढ़िया खेले विक्की, आप तो अच्छा खेल रहे हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। ठीक है ठीक है, मुझे ध्यान आ रहा है वहाँ पे एक डिस्कवर्ड चेक के लिए मैं बोल रहा था, तो पॉन आपका ऊपर एडवांस होना था, मैं ठीक है ठीक है, हो सकता है, लेकिन ठीक है वो तो आपकी जीत तो बन रही थी, हो सकता है मिस्टेक हो गई। हाँ हम्म, देखता हूँ मैं। ठीक है, तो विकी बहुत बढ़िया रहा आज। तो अभी नेक्स्ट लेक्चर में या तो कुछ एंड गेम का लेके आएंगे, नहीं तो इसी में जो है आप बहुत अच्छा खेल रहे हो विकी, अगर चाहो तो आप जो fide टूर्नामेंट कोई ज्वाइन करो तो और अच्छा आपका एक्सप्लोर एक्सपोजर होगा गेम का। बाकी अभी जो है आप जो है नेक्स्ट लेक्चर में लेके आते हैं एक्सरसाइज, तो उसमें जो है बहुत मज़ा आने वाला है। एक साथ बारह, करीब करीब बारह एक्सरसाइज रहेंगी, बारह पजल रहेंगी, इससे बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होगा और गेम में थोड़ा सा आ, लेकिन आ, तो ठीक है, आज के लिए फिर जो है स्ट्रीमिंग एंड करते हैं, और भी कोई सजेशन होगा तो बताएंगे। fide वाला टूर्नामेंट आप देख सकते हो अगर कोई खेलना चाहे तो। तो नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों एक्सरसाइज फिर लेके आते हैं।
ओके ओके ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर एक तो एक्सरसाइज का लेके आएंगे किसी दिन, एक्सरसाइज के लिए थोड़ा सा बनाना पड़ेगा क्योंकि एक्चुअली इसका सेटअप बनाने में बहुत टाइम लगता है। तो pawn end game, king pawn end game के लिए एक वीडियो लेके आते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, किंग पॉन एंड गेम ही डिस्कस करेंगे। वेरी गुड विकी। विकी जैसा मैं आपको जैसे एक सजेशन देना चाहता हूँ कि आप जो बहुत अच्छा खेलते हो, आप थोड़ा पोजिशनल भी और ध्यान रखिए तो और आपका गेम इंप्रूव होगा। किंग अगर आपका एंड गेम और सुधर जाए, मतलब एंड गेम अच्छा है लेकिन और इम्प्रूव कर देंगे तो टेक्टिकली आप बहुत अच्छा खेलते हो, तो आप सारे आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो और अच्छा रहेगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करते हैं या तो ये इसकी एक्सरसाइज लाएंगे या फिर पॉन एंड गेम और जो एंड गेम के कंसेप्ट हैं वो लेके आएंगे। और क्योंकि पॉन एंड गेम में सेटअप करने में भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ठीक है विक्की जी और साकेत जी, आज के लिए फिर इतना ही, और आप सभी का सभी धन्यवाद। और जिन लोगों ने भी अभी स्ट्रीम लाइक नहीं करी है तो लाइक करें। और दोस्तों ये वाला लेक्चर बहुत यूज़फुल है हर चेस प्लेयर के लिए, तो इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा विक्की शेयर करें, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं या फिर जो चेस सीखना चाहता है उसके लिए शेयर करें तो उसको बहुत हेल्प मिलेगी। और ये बुक बहुत ही स्टैंडर्ड है, तो इस बुक को भी आप सॉल्व करने की कोशिश करें। तो चलिए दोस्तों फिर आज के लिए हम्म, ठीक है ठीक है। तो विक्की आपके लिए पॉन एंड गेम के लिए तो बहुत अच्छा आपके लिए लेके आएंगे, तो आप बिल्कुल भी इसके लिए फिक्र मत कीजिए। नेक्स्ट एक नेक्स्ट अगले लेक्चर में आपके लिए पॉन एंड गेम का एक बेहतरीन कंसेप्ट आपको बताते हैं, ताकि जो है कोई प्रॉब्लम ना रहे। तो ठीक है दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए इस वाली वीडियो को, बहुत अच्छी वीडियो है ये और बहुत हेल्पफुल रहेगी बिगनर और इंटरमीडिएट लेवल प्लेयर और इवन बड़े प्लेयरों के लिए भी बहुत यूज़फुल रहती है, ताकि जो है कंसेप्ट याद हो जाते हैं दोबारा से। चलिए दोस्तों आज के लिए फिर इतना ही। तो अभी जो स्ट्रीमिंग एंड करते हैं। Thank you सभी लोगों को, ऐसे ही आप लोग जुड़े रहे हमारे साथ, और जो भी नए लोग जुड़े हों आज तो प्लीज़ शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए ओके बाय बाय। और आज जो है इंडिया इंडिया न्यूजीलैंड का मैच भी है दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज इंडिया जो है फाइनली मैच जीत के, और इसीलिए आज जो है मुझे स्ट्रीमिंग भी दिन में करनी पड़ी ताकि आज का मैच जो आराम से देख सकें। तो दोस्तों आज इंडियन टीम के लिए भी जो है वो करिएगा कि इंडियन टीम भी आज जीत जाए, अपना वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुँचे। तो चलिए दोस्तों अभी आज के लिए स्ट्रीमिंग एंड करते हैं। Bye bye, take care.